हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। अब योगी गवर्नमेंट की तरफ से जो स्टूडेंट को Smartphone और tablet मिलेंगे वो अब अपग्रेडेड होंगे, उनमें मेमोरी जो है वो इंक्रीज होगी और साथ ही कुछ नए फीचर्स जो है वो ऐड किए जा रहे हैं। तो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है अब अपग्रेडेड tablet Smartphone बांटेगी सरकार, स्पेसिफिकेशन तय करने के लिए बनी कमेटी। पूरी news जानते हैं। राज्य सरकार की तरफ से युवाओं को दिए जाने वाले free tablet Smartphone इस बार पिछली बार से ज़्यादा अपग्रेड होंगे, एडवांस होंगे। इस बार Smartphone और tablet में कुछ अपग्रेशन अपग्रेडेशन किया गया है। tablet और Smartphone में क्या अपग्रेडेशन हो सकता है, इसके लिए सचिव अब स्थापना एवं औद्योगिक विकास विभाग की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। यह कमेटी बताएगी कि अगले वित्त वर्ष दिए जाने पर tablet और Smartphone में क्या तकनीकी बदलाव किए जा सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक नए Smartphone और tablet में ऑपरेटिंग सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा, साथ ही रैम और इंटरनल स्टोरेज भी बढ़ाई जा सकती है। टेक्निकल कमेटी में IT और AKTU जैसे तकनीकी संस्थान हैं। 40 लाख tablet Smartphone अगले वित्त वर्ष के लिए UP डेस्को ने 40 लाख tablet Smartphone वितरण का लक्ष्य रखा है। स्पेसिफिकेशन फाइनल होने के बाद UP डेस्को इनकी खरीद पर टेंडर जारी करेगा। टेंडर एव्यूलेशंस के लिए मुख्य सचिव औद्योगिक विकास की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। UP डेस्को की एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक स्पेसिफिकेशन फाइनल होने के बाद अगले दो हफ्ते के भीतर tablet और Smartphone खरीद के लिए टेंडर जारी हो जाएगा। इन कंपनियों में इन कंपनियों के बांटे गए थे Smartphone, तो आपको पता है कि सैमसंग, लावा, इन सब के tablet और Smartphone दिए गए थे। पहले 17 लाख डिवाइस दी गई थी। पिछली बार के Smartphone जो थे उसमें डिस्प्ले 6 इंच का था, इस बार 8 इंच से अधिक होगा। प्रोसेसर क्वाड कोर या अधिक था, इस बार क्वाड कोर और one point eight giga hertz, RAM three G B थी, इस बार टू जी बी या उससे अधिक होगी। इंटरनल स्टोरेज बत्तीस जी बी था। रियर कैमरा 8 मेगापिक्सल इस बार 5 है और फ्रंट कैमरा पहले 5 था, इस बार 2 है। तो इस तरह से नए जो tablet और Smartphone दिए जाएंगे उसमें इस तरह के न्यू स्पेसिफिकेशन, नए फीचर्स के ऐड होने की संभावना है। सरकार का लक्ष्य 40 लाख स्टूडेंट्स को tablet Smartphone देना है। जैसे ही स्पेसिफिकेशन फाइनल हो जाएगा tablet और Smartphone का टेंडर भी पास हो जाएगा। तो विद्यार्थियों के लिए यही लेटेस्ट अपडेट थी। और अपडेट के लिए चैनल के साथ बने रहिए। चैनल पसंद आए तो Like, Subscribe, Share और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। Thank you very much.